हमारा अगला श्लोक है, पुष्पे गंधम तिले तैलम काष्ठेग्निम पयसि घृतम इक्षौ गूढ़म तथा देहे पश्यात्मानं विवेकतः। पुष्पे गंधम, पुष्प कहा जाता है कुसुम को या फूल को, प्रसून भी कहा जाता है इन्हें। अर्थात ये पुष्प के पर्यायवाची हैं, कुसुम, प्रसून, फूल, सुमन। तो पुष्पे, पुष्प शब्द है, सप्तमी भक्ति एक वचन का यह रूप है, इसका तात्पर्य होता है पुष्प में। गंधम का तात्पर्य होता है गंध या सुगंध। तिले तैलम, तिल, तिले, तिल शब्द है, सप्तमी भक्ति एक वचन का यह रूप है, इसका तात्पर्य होता है तिल में। तैलम, तैल, अर्थात उसका जो सार होता है, देखिए पुष्प का सार क्या है, उसका गंध। तिल का सार क्या है, उसका तेल। काष्ठेग्निम, काष्ठेग्निम, काष्ठ, काष्ठे धन अग्निम इति काष्ठेग्निम। काष्ठे, काष्ठ मूल शब्द है, सप्तमी भक्ति एक वचन का यह रूप है। काष्ठ का मतलब होता है लकड़ी, काष्ठे का तात्पर्य हुआ लकड़ी में। तो काष्ठे धन अग्निम इति काष्ठेग्निम, यहाँ पर पूर्व रूप स्वर संधि है। अग्नि मतलब होता है अग्नि या आग। पयसी, पयसी का तात्पर्य होता है दुग्ध या दूध। घृतम, घृतम का तात्पर्य होता है घी। पयसी, पय मतलब होता है दूध, पयसी मतलब दूध में, इसका पर्याय होगा दुग्धे संस्कृत में। तो पयसी दुग्धे। इच्छौ, इक्ष कहा जाता है, इक्ष या गन्ना, जैसा आप चित्र में देख भी पा रहे हैं, इन्हें कहा जाता है इक्ष। आ, इसका विशेष पूजन आदि में उपयोग किया जाता है, आप सभी जानते भी हैं। तो इच्छौ गुडम, इक्ष से गुड़ या इक्ष में गुड़। तथा देहे, तथा मतलब उसी प्रकार से। देहे, देह मूल शब्द है, सप्तमी भक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है देह में या शरीर में। पश्यात्मानम, पश्य धन आत्मानम, अर्थात पश्य मतलब देखो, आत्मानम मतलब आत्मा को, विवेकतः, विवेक मूल शब्द है और तह यह प्रत्यय जुड़ा हुआ है। इस तह प्रत्यय का प्रयोग पंचमी विभक्ति के अर्थ में किया जाता है। किसी भी शब्द में आप तह प्रत्यय का योग करते हैं तो वह पंचमी विभक्ति का अर्थ देने लगता है। जैसे ग्राम शब्द है, ग्राम शब्द का पंचमी होता है ग्रामात। इसी तरह से ग्रामात के स्थान पर यदि आपको दूसरा शब्द लिखना है तो आप लिख सकते हैं ग्रामतः, ग्राम धनतः इति ग्रामतः। तो ग्रामात का जो अर्थ है वही अर्थ ग्रामतः का होगा। इसी तरह से विवेक शब्द का पंचमी विभक्ति बनता है विवेकात। विवेकात का तात्पर्य होता है विवेक से, और यही अर्थ देता है विवेकतः, विवेक धनतः इति विवेकतः। तो विवेकात का पर्याय क्या हो जाएगा? विवेकतः। हमने क्या किया? विवेकात कहते हैं, यह शब्द रूप है, कारक रचना कहते हैं, पंचमी विभक्ति एक वचन का यह रूप है। लेकिन विवेक शब्द में यदि हम तह प्रत्यय का योग कर दें तो सीधा पंचमी विभक्ति का अर्थ देने लगता है। तो पुष्पे गंधम, पुष्प में गंध होता है, गंध अर्थात सुगंध होता है। तिले तैलम, तिल में तेल होता है। काष्ठेग्निम, लकड़ी में अग्नि होती है। पयसी घृतम, दूध में घी होता है। इच्छौ गुढ़म, ईख में गुड़ होता है। तथा जिस प्रकार से पुष्प में गंध होता है, तिल में तैल होता है, लकड़ी में अग्नि होती है, दूध में घी होता है और इक्ष में अर्थात गन्ना में गुड़ होता है, उसी प्रकार से देहे शरीर में पश्चात्मानम विवेकतः, शरीर में विवेक पूर्वक आत्मा को देखना चाहिए। अर्थात जिस शरीर की हम बात करते हैं, जैसे पुष्प में गंध दिखाई नहीं देता है, तिल में तेल दिखाई नहीं देता है, लकड़ी में छुपा हुआ अग्नि दिखाई नहीं देता है, दूध में समाहित घी दिखाई नहीं देता है और इक्ष में समाहित गुड़ दिखाई नहीं देता है, लेकिन हाँ उसका अस्तित्व वहाँ होता है। इसी तरह से हमारे और आपके शरीर में आत्मा उसी तरह समाहित है जैसे पुष्प में गंध, तिल में तेल आदि जो है समाहित हैं, उसी तरह से हमारे शरीर में आत्मा समाहित है। इसे हमें विवेक पूर्वक अर्थात ज्ञान चक्षु से हमें देखने की आवश्यकता है।
तो जो दिखाई देता है केवल वही होता है ऐसा नहीं है, नहीं दिखता है फिर भी यह होता है। क्योंकि व्यक्ति जब मृत हो जाता है तब शरीर तो वही होता है, लेकिन उसमें आत्मा या प्राण नहीं होने पर वह शरीर अचल हो जाता है, उनमें गति नहीं होती है। तो हमारे शरीर में जब तक प्राण है, जब तक आत्मा है, तब तक इसमें गति है। और यह आत्मा हमारे शरीर में उसी तरह समाहित है जिस तरह से ये अभी आपको बताया गया कि पुष्पे गंधम, पुष्प में गंध, तिले तैलम, तिल में तैल, काष्ठेग्निम, काष्ठ में अग्नि, पयसि घृतम, दूध में घी, इक्षौ गुड़म, और इक्ष में गुड़ समाहित होता है। उसी तरह से हमारे शरीर में, हमारे आपके शरीर में आत्मा जो है निवास करती है। इसको हमें विवेकतः पश्य, विवेक पूर्वक देखना चाहिए, समझना चाहिए। दूध में घी सहज रूप से प्राप्त होता है क्या? नहीं, इसको एक विशेष प्रक्रिया होती है, उस विशेष प्रक्रिया से दूध में से घी प्राप्त किया जाता है। विशेष प्रक्रिया से इक्ष में से गुड़ प्राप्त किया जाता है। विशेष प्रक्रिया से तिल से तैल प्राप्त किया जाता है। उसी विशेष प्रक्रिया से पुष्प से गंध का अनुभव किया जाता है। तो ऐसे ही उस विशेष प्रकार से शरीर में आत्मा की उपस्थिति को हमें देखना चाहिए। यह जो श्लोक है, इस श्लोक से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसे काष्ठेग्निम इति पदस्य संधि विच्छेदम कुरुत। तो काष्ठेग्निम इस पद का संधि विच्छेद कीजिए। तो काष्ठे धन अग्निम इति काष्ठेग्निम, पूर्व रूप स्वर संधि। पश्यात्मानम, पश्य धन आत्मानम इति पश्यात्मानम। प्रश्न पूछा जा सकता है, आ, कुसुमे इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। कुसुमे इस पद के अर्थ में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है, यह प्रश्न है। कौन सा पद है? बिल्कुल सही, पुष्पे। तो उत्तर लिखेंगे, कुसुमे इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति पुष्पे। ऐसे प्रश्न पूछा जा सकता है, दुग्धे इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। अर्थात दुग्धे इस अर्थ में किस पर्याय पद का प्रयोग किया गया है।
तो उत्तर क्या होगा? बिल्कुल सही, पयसी। तो उत्तर लिखेंगे, दुग्धे इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति पयसी। ऐसे प्रश्न पूछा जा सकता है, शरीरे शरीरे इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? शरीरे इस अर्थ में किस पर्याय पद का प्रयोग श्लोक में किया गया है? तो उत्तर है, शरीरे इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति देहे। ऐसे प्रश्न पूछा जा सकता है, प्रयुक्त अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त अव्यय पदम चिनुत, अर्थात इस श्लोक में जो अव्यय पद प्रयुक्त हुआ है वो चुनकर हमें लिखना है। तो उत्तर क्या होगा? तो अव्यय पद को आपको चयन करना है। अव्यय पद कौन सा है इस श्लोक में? अव्यय पद है तथा। तो इसका आपको चयन करना है और लिख देना है। हो गया उत्तर आपका। इसी तरह से विभिन्न शब्दों के रूप को पहचानने के लिए कहा जा सकता है, जैसे पुष्पे इति पदे प्रयुक्त विभक्तिम लिखत। तो पुष्पे जो कहा गया है इसमें विभक्ति कौन सी प्रयुक्त हुई है? यहाँ पर जो शब्द प्रयुक्त हुआ है श्लोक में उसमें सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। वैसे पुष्पे शब्द जो है पुष्प शब्द है, पुष्प नपुंसकलिंग का शब्द है, पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, इस तरह से रूप बनता है। तो ऐसे ही सप्तमी विभक्ति में आते हैं तब वहां भी रूप बनता है, पुष्पे पुष्पयोः पुष्पेषु। तो पुष्पे शब्द जो है तीन स्थानों पर प्रयुक्त होता है। कहाँ कहाँ? एक प्रथमे विभक्ति द्विवचन, द्वितीय विभक्ति द्विवचन और सप्तमी विभक्ति एक वचन में। तो इन तीनों स्थानों पर इसका प्रयोग होता है, लेकिन यहाँ श्लोक में जो प्रयुक्त हुआ है यह सप्तमी विभक्ति एक वचन का है। क्यों? पुष्पे गंधम, पुष्प में गंध, इसकी बात की में, में कहाँ लगता है? अधिकरण में लगता है। आप सभी जानते हैं विभक्तियों के विषय में। कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से पृथक होने के अर्थ में संबंध का के की रा रे री, अधिकरण में पे पर, संबोधन हे अरे अहो। तो ये सभी क्या है? ये विभक्ति चिन्ह है, विभिन्न कारकों में लगने वाले विभक्ति चिन्ह हैं। तो पुष्पे जो कहा गया है इसमें प्रयुक्त हुआ है क्या? में, इसलिए यह क्या हुआ? अधिकरण कारक हुआ। अधिकरण कारक होने के कारण से यह सप्तमी विभक्ति का पद हुआ।
तो इस तरह से विभिन्न पदों के विषय में प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इनके विषय में आपको जानकारियां रखनी है, तभी आप निश्चित रूप से जितने भी प्रश्न इस श्लोक से संबंधित पूछे जाएंगे उनके उत्तर आप देने में समर्थ होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला श्लोक है सत्येन धार्यते पृथिवी सत्येन तपते रविः सत्येन वाति वायुश्च सर्वं सत्ये प्रतिष्ठितम्। सत्येन धार्यते पृथिवी, सत्येन यह जो शब्द कहा गया है सत्य, सत्य मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है सत्य से या सत्य द्वारा, से के द्वारा, दोनों करण कारक में अभी हमने पढ़ा, तो उसमें से और के द्वारा दोनों का प्रयोग करण कारक अर्थात तृतीय विभक्ति में किया जाता है। तो सत्य मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है सत्य से या सत्य के द्वारा। धार्यते, धार्यते का मतलब होता है धारण किया जाता है। पृथ्वी, पृथ्वी को सत्येन तपते रवि, और सत्य से तपते मतलब वो क्या करता है, तपता है या चमकता है। क्या? रवि, रवि कहा जाता है सूर्य को। हाँ, इसके अलग-अलग पर्यायवाची भी होते हैं, आप सभी जानते हैं, प्रभाकर कहते हैं, दिनकर कहते हैं। सत्येन वाति वायुश्च, वायुश्च शब्द जो आया है ये संधियुक्त पद है, संधि विच्छेद करें, वायुधन च इति वायुश्च, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तो सत्येन सत्य से या सत्य द्वारा, वाति मतलब बहती है या प्रवाहित होती है, वायु, वायु कहते हैं वायु को या पवन को, तो वायु का पर्याय क्या है? पवन है, परीक्षा में पूछा जाता है। सर्वम सत्ये प्रतिष्ठितम, सर्वम सब, सत्य सत्य में ही, प्रतिष्ठितम प्रतिष्ठित है। तो सत्येन धार्यते, देखिए सत्येन धार्यते पृथ्वी सत्येन तपते रवि, संसार का मूल है सत्य, सत्य है तब यह संसार टिका हुआ है, यह धरती टिकी हुई है। जितने हम चराचर जगत की बात करते हैं ये सभी सत्य के कारण ही अपने अस्तित्व में हैं। इसलिए कहा गया सत्येन धार्यते पृथ्वी, सत्य के द्वारा ही पृथ्वी को धारण किया जाता है, सत्य के कारण ही पृथ्वी अपने अक्ष पर टिकी हुई है। सत्येन तपते रवि, और उस सत्य के कारण ही रवि अर्थात सूर्य जो है अपने नियत कार्य को संचालित कर रहा है, अर्थात संसार को प्रकाश देने का कार्य कर रहा है। तो सत्येन तपते रवि, सत्य के कारण ही सूर्य क्या कर रहा है? यह चमक रहा है। सत्येन वाति वायुश्च, और सत्य के कारण ही वायु जो है संपूर्ण संसार में प्रवाहित हो रही है। सर्वम सत्य प्रतिष्ठितम, इस संसार में जितना कुछ हो रहा है, जितनी चीजें हैं जो अपने अस्तित्व में हैं, विशेषकर प्रकृति, ये सभी जो हैं सत्य के कारण ही प्रतिष्ठित है। इसलिए कहा गया सर्वम सत्य प्रतिष्ठितम, सब कुछ सत्य में ही प्रतिष्ठित हैं। तो सत्येन धार्यते पृथ्वी, सत्य के द्वारा पृथ्वी को धारण किया जाता है। देखिए, विभिन्न परीक्षाओं में पूरे श्लोक का भावार्थ पूछा जा सकता है, अर्थ पूछा जा सकता है, या श्लोक में जो चार चरण हैं उन चार चरणों में से किसी एक चरण को एक वाक्य के रूप में लिया जाए और उसका अर्थ पूछा जा सकता है। जैसे सत्येन धार्यते पृथ्वी, अस्मिन पदस्य अर्थम या भावार्थम लिखत, अर्थात सत्येन धार्यते पृथ्वी इस पद का, इस वाक्य का अर्थ लिखिए, तो क्या होगा? तो सत्य के द्वारा ही पृथ्वी धारण किया जाता है। सत्येन तपते रवि, और इसका भी अर्थ पूछ दिया गया, क्या होगा उत्तर? बिल्कुल सही, तो सत्य के द्वारा ही रवि या सूर्य तपता है या चमकता है। सत्येन वाति वायु, यह भी एक वाक्य है। देखिए, ये छोटे छोटे वाक्य हैं, ये सभी सूक्तियां भी हैं। सुभाषित श्लोकों को तो हम पढ़ ही रहे हैं, लेकिन साथ ही ये जो पद आ रहे हैं, सत्येन धार्यते पृथ्वी, ये सूक्ति भी है। सत्येन तपते रवि, यह भी सूक्ति है। सत्येन वाति वायु, यह भी सूक्ति है। सर्वम सत्य प्रतिष्ठितम, यह भी सूक्ति है। तो सूक्तियों से मिलकर के यह सुभाषित श्लोक बना हुआ है। तो सत्येन वाति वायु, और सत्य के द्वारा ही वायु प्रवाहित हो रही है। सर्वम सत्य प्रतिष्ठितम च, और सब कुछ सत्य के कारण ही या सत्य में ही प्रतिष्ठित है। तो सार क्या है? सार है सत्य। सत्य है तो संपूर्ण चराचर जगत है, सब का अस्तित्व है। हम, हमारा आपका अस्तित्व उस सत्य के कारण ही है। प्यारे बच्चों, अभी हमने अध्ययन किया पाठ सुभाषितानि। इस पाठ के हमने विभिन्न श्लोकों को देखा। पाठ के श्लोक जो है बहुत महत्वपूर्ण है, न केवल पढ़ने की दृष्टि से, अपितु इन श्लोकों को हमें कंठस्थ भी कर लेना चाहिए। वो इसलिए क्योंकि विभिन्न परीक्षाओं में कंठस्थीकरण से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, कंठस्थ श्लोकों को परीक्षाओं में लिखने के लिए कहा जाता है। तो ऐसी स्थिति में निश्चित रूप से नीति एवं ज्ञान से युक्त ये जो सुभाषित हैं, ये हम सब के लिए उपयोगी सिद्ध होंगे। तो आप सभी इन श्लोकों के अर्थ को समझें, भावार्थ को समझें, विभिन्न पदों को समझें और इनसे संबंधित जो प्रश्न पूछे जा सकते हैं, उन प्रश्नों की तैयारी करें और साथ ही इन श्लोकों को कंठस्थ भी करें, ताकि परीक्षा की दृष्टि से भी या अपने ज्ञान वृद्धि की दृष्टि से भी ये उपयोगी सिद्ध हों। आइए, पाठ में जो शब्दार्थ दिए हुए हैं, उन्हें देखते हैं। शब्दार्थाः ब्रह्मविदाम, इसका तात्पर्य होता है ब्रह्म ज्ञानियों का। पातकम पातकम का तात्पर्य होता है पाप। परेशाम परेशाम का तात्पर्य होता है दूसरों के। परिपीडनाएँ, दूसरों को दुख देने के लिए। खलस्य, खल कहते हैं दुष्ट को। तो खलस्य का तात्पर्य क्या हुआ? खल शब्द में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग हुआ। षष्ठी विभक्ति एक वचन का यह रूप है। तो खल का मतलब दुष्ट तो खलस्य मतलब दुष्ट का। भुवि भुवि का तात्पर्य होता है पृथ्वी पर। रोहति, इसका तात्पर्य होता है चढ़ता है या बढ़ता है। उपचीयते उपचीयते का तात्पर्य होता है बढ़ता है। विमृशंतः, विचार करते हुए। मृगाह मृगाह का तात्पर्य होता है पशु या हिरण आदि। अभ्युपेतम अभ्युपेतम का तात्पर्य होता है युक्त। इच्छौ इच्छौ का तात्पर्य होता है ईख में या गन्ना में। धार्यते धार्यते का तात्पर्य होता है धारण किया जाता है। तो ये इस पाठ के शब्दार्थ हुए। अब आइए हम अभ्यास का अभ्यास को देखेंगे। आइए अभ्यास प्रश्नों को हल करते हैं। निर्देश है, अधोलिखितेषु शब्देषु उचितम संधि चिनुत। अर्थात नीचे लिखे हुए शब्दों में उचित संधि को चुनकर लिखिए। अर्थात यहाँ कुछ शब्द दिए हुए हैं, उनके संधि विच्छेद भी दिए हुए हैं। कौन सा संधि विच्छेद सही है, इसका हमें चयन करना है। छिन्नोपि संधि विच्छेद दिया हुआ है, छिन्ना धन अपि और छिन्ना धन अपि। सही कौन सा है, यह भी हमने पाठ में अध्ययन किया, उसके आधार पर अब हम देखें तो छिन्नोपि, छिन्ना धन अपि इति छिन्नोपि विसर्ग संधि का यह उदाहरण है। तो इस तरह से सही कौन सा हुआ? छिन्ना धन अपि, यह सही है। संधि का नाम क्या है? हाँ, यहाँ संधि का नाम नहीं पूछा गया है, लेकिन संधि का नाम भी आपको जानना चाहिए कि कौन से संधि के नियम, किस संधि नियम के आधार पर यहाँ संधि हुई है या संधि विच्छेद हुआ है।
तो छिन्न धन अपि इति छिन्नोपि विसर्ग संधि। अगला शब्द है क्षीणोप्युपचीयते। क्षीण धन अप्युपचीयते, क्षीण धन अपि धन उपचीयते। सही कौन सा होगा? हमने पाठ में पढ़ा तो क्षीण धन अपि धन उपचीयते। क्षीण धन अपि, यहां पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। अपि धन उपचीयते, यहां पर यण स्वर संधि का प्रयोग हुआ। ध्यान दीजिएगा, इस तरह का कोई भी शब्द दिया जाता है तो उसमें जितनी संधियां हैं उन सभी को हमें पृथक करना होता है और साथ ही संधि का नाम भी हमें जानना चाहिए। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है पुनश्चंद्रः। पुनः धन चंद्रः या पुनः धन चंद्रः। अब ये दो रूप दिए हैं, दोनों तरह का विग्रह होता है, लेकिन सकार वाला जो रूप दिया गया है ये चूंकि हलंत वाला है और हलंत वाला जो होता है ये क्या होता है, विसर्ग में परिवर्तित हो जाता है, इसलिए क्या होगा ये पुनः धन चंद्रः, यह रूप सही है और यहाँ विसर्ग संधि है। मृगाश्चरन्ति, मृगाः धन चरन्ति और मृगाः धन च धन रन्ति, ये दिया हुआ है। सही कौन सा है? सही रूप है मृगाः धन चरन्ति, क्योंकि चर धातु है, चर धातु का लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का यह रूप है, चरति चरतः चरन्ति। तो मृगाः धन चरन्ति इति मृगाश्चरन्ति। कौन सी संधि हुई? ध्यान दीजिएगा, धन के चिन्ह के आगे आपको चूंकि विसर्ग दिखाई दे रहा है इसलिए विसर्ग संधि है। धन के चिन्ह के आगे यदि आपको हलंत दिखाई दे, ये व्यंजन दिखाई दे, तो वहां क्या होगा? व्यंजन संधि होगा। और धन के चिन्ह के आगे और पीछे दोनों तरफ यदि आपको स्वर दिखाई दे तो वहां पर स्वर संधि होगा। फिर स्वर संधि के अलग अलग भेद हैं, जैसे गुण स्वर, दीर्घ स्वर संधि है, गुण स्वर संधि है, वृद्धि स्वर संधि है, यण स्वर संधि है, आयाद स्वर संधि है, पूर्व रूप स्वर संधि है। तो इन सभी संधियों की आप जो अलग अलग नियम है उसको आप जानते हैं, उसके आधार पर उसका निर्णय कर सकते हैं। हाँ, कोई विद्यार्थी यदि नहीं कर पाता है तो ऐसी स्थिति में वहाँ आप स्वर संधि भी लिख सकते हैं। नासौ, ना नाधन सौ और न धन असौ, सही कौन सा होगा? संस्कृत में न जो है अव्यय है, ना जैसा शब्द नहीं होता है, इसलिए सही रूप होगा न धन असौ। यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है यच्छलेनाभ्युपेतम। यत धन छलेन धन अभि धन उपेतम। और यच धन छलेना धन अभि धन उपेतम। सही कौन सा है? सही रूप है यत धन छलेन धन अभि धन उपेतम। यह रूप सही है। क्या क्या संधि होगी? जितने बार धन का चिन्ह प्रयुक्त हुआ है, उतनी बार संधियाँ हैं। यत धन छलेन, धन के चिन्ह के आगे यहाँ पर व्यंजन है, इसलिए व्यंजन संधि होगा। छलेन धन अभी, न में अ है और धन के आगे भी अभी का अ दिख रहा है, इसलिए यहाँ पर क्या होगा? ये स्वर संधि। कौन सा स्वर संधि? अ और अ मिलकर के आ हो जा रहा है, दीर्घ हो जा रहा है, इसलिए क्या हो गया? दीर्घ स्वर संधि हो गया। अभिधन उपेतम, अभी भी जो कह रहे हैं इसमें क्या है? भ के साथ में ई का योग है, तो ई है और धन के चिन्ह के बाद क्या है? उ है, तो इसलिए क्या हो गया? ई और उ का योग हुआ और वह क्या बन गया? य बन गया। तो इसलिए यह यण स्वर संधि है। यण स्वर संधि का, यण स्वर संधि का नियम हम जानते हैं। जब किसी स्वर के आगे उससे भिन्न स्वर आता है और उसको य व र ल हो जाता है, तब वहाँ यण स्वर संधि होता है। तो इस तरह से यहाँ यण स्वर संधि हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला शब्द है काष्ठेग्निम। काष्ठे धन अग्निम, काष्ठ धन अग्निम। कौन सा रूप सही है? तो हमने पाठ में पढ़ा है, उसके आधार पर काष्ठे धन अग्निम, यह रूप सही है। और संधि कौन सी है? संधि है पूर्व रूप स्वर संधि। पूर्व रूप स्वर संधि का नियम आप जानते हैं। काष्ठे जो दिया गया है यह सप्तमी भक्ति का रूप है और इसके साथ में चूंकि अ का योग हो रहा है, वो अ जो है उसको छुपाने के लिए या उसको अव्यक्त रखने के लिए, लेकिन हाँ छुपा हुआ है यह बताने के लिए ये एस जैसा जो दृश्य दिखाई दे रहा है, अंग्रेजी का एस अक्षर होता है वैसा जो दिखाई दे रहा है, इसको कहा जाता है अवग्रह। तो काष्ठेग्निम, तो काष्ठे धन अग्निम इति काष्ठेग्निम, पूर्व रूप स्वर संधि।
वायुश्च, वायु धन च और वायुधन च। सही कौन सा होगा? सही रूप है वायु धन च। यहां पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। पश्यात्मानम, पश्यात्मा धनम और पश्य धन आत्मानम। सही कौन सा होगा? जो अवग्रह का रूप दिखाई दे रहा है ये क्या है? यह ही आ का रूप है, तो इसलिए पश्य धन आत्मानम इति पश्यात्मानम। ये कौन सा संधि होगा? यह भी पूर्व रूप स्वर संधि है। तो इस तरह से हम विभिन्न अभ्यासों को हल कर सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और अगला अभ्यास है निर्देश। निम्नांकित प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। जो निर्देश दिया गया है संस्कृत में है। परीक्षा में भी आजकल जो निर्देश दिए जाते हैं वो संस्कृत में रहते हैं, तो उन निर्देशों को आपको भली भांति समझना है कि क्या पूछा जा रहा है, क्या हमें करना है। तो निम्नांकित प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत, मतलब नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर संस्कृत भाषा में लिखो, ये कहा जा रहा है। हो सकता है कभी किसी परीक्षा में आपको संस्कृत में उत्तर न लिख करके हिंदी में लिखने के लिए कह दिया जाए, कहा जा सकता है। तो इसलिए हम इन प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में भी और हिंदी में भी, दोनों भाषाओं में इसका उत्तर तैयार करेंगे। प्रश्न है क, तापसा नाम बलम किम अस्ति? यह प्रश्न है। प्रश्न का उत्तर, तपस्वियों का बल क्या है, यह प्रश्न है। तो उत्तर क्या है? हम पाठ पढ़े हैं तो तापसा नाम बलम तपोस्ति या तापसा नाम बलम तपः अस्ति। तपस्वियों का बल जो है तप है। ऐसा हिंदी में भी और संस्कृत में भी दोनों भाषाओं में हमें उत्तर देना आना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, कस्मिन कलहो नास्ति, किसमें कलह नहीं है, अर्थात किसमें कलह नहीं होता है। तो हमने श्लोक पढ़ा है तो श्लोक के आधार पर उत्तर देते हैं। ध्यान दीजिएगा, यहाँ जितने प्रश्न दिए गए हैं ये सभी प्रश्न जो है पाठ के आधार पर है, इसलिए उत्तर भी आपको पाठ के आधार पर ही देना है। तो प्रश्न है, कस्मिन कलहो नास्ति, किसमें कलह नहीं है? तो उत्तर होगा मौने कलह या कलहो, मौने कलहो नास्ति, मौन में कलह नहीं है, अर्थात मौन रहने पर कलह नहीं होता है।
तो इस तरह से हम उत्तर देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, छिन्नोपि कह रोहति। छिन्नोपि काटने पर भी, कह मतलब कौन, रोहति मतलब बढ़ता है, काटने पर कौन बढ़ता है, किसके बारे में पाठ में कहा गया है? पाठ वहां कहा गया है वृक्ष के बारे में, तरु के बारे में। तो उत्तर लिखेंगे छिन्नोपि तरुः रोहति, अर्थात काटने पर भी वृक्ष बढ़ता है। हो गया उत्तर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, सभायाः का परिभाषा, अर्थात सभा की क्या परिभाषा बताई गई है, सभा की क्या विशेषता बताई गई है। ध्यान दीजिएगा, उत्तर जो है हमेशा प्रश्न की भाषा में देने का प्रयास करना चाहिए। तो सभायाः परिभाषा अस्ति, सभा की परिभाषा है, क्या है? यत्र वृद्धाः सन्ति सा एव सभा, अर्थात जहां वृद्ध होते हैं वह सभा है, अर्थात वृद्धों, सभा में वृद्धों का होना आवश्यक है। यह सभा की परिभाषा या सभा की विशेषता बताई गई है। अगला प्रश्न, केन धार्यते पृथ्वी, किससे पृथ्वी धारण किया जाता है, कि किससे पृथ्वी जो है धारण की जाती है? तो सत्येन धार्यते पृथ्वी, सत्य से पृथ्वी धारण की जाती है। तो इस तरह से जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, यहाँ जितने प्रश्न दिए गए हैं ये केवल नमूना मात्र हैं। आवश्यक नहीं कि परीक्षाओं में इन्हीं में से प्रश्न पूछे जाएं। हमने पूरा पाठ पढ़ा है, पूरे पाठ में से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो ये आपकी एक तैयारी के लिए, आपकी समझ के लिए है कि इस इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, इसीलिए इसका अभ्यास कहा गया है। चलिए हम अगले अभ्यास की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला निर्देश है, अधो प्रदत्तानां प्रश्नानां उत्तराणि हिंदी भाषया लिखत। नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर हिंदी भाषा में लिखिए, ये निर्देश है। लेकिन किसी परीक्षा में हो सकता है कि यहाँ भी जो प्रश्न दिए जाएंगे उन्हीं प्रश्नों को आपको संस्कृत में उत्तर लिखने के लिए भी कहा जा सकता है। तो आप इन प्रश्नों के उत्तर भी हिंदी में भी तैयार करें और संस्कृत में भी तैयार करें। आइए देखते हैं प्रश्न। प्रश्न है, खलस्य शक्ति किमर्थम भवति, दुष्ट की शक्ति किस लिए होती है? तो उत्तर है, खलस्य शक्ति परिपीडनाय भवति, अर्थात दुष्ट की शक्ति दूसरों को पीड़ा देने के लिए होती है।
हो गया उत्तर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, विद्यार्थिनः किम त्यजेत? विद्यार्थी को, विद्यार्थियों को क्या त्याग देना चाहिए? क्या त्यागना चाहिए? विद्यार्थिनः, उत्तर है, विद्यार्थिनः सुखम त्यजेत। विद्यार्थियों को सुख त्याग देना चाहिए। तो इस तरह से आप हिंदी और संस्कृत दोनों में उत्तर तैयार करते जाएं। अगला प्रश्न है, चंद्रः कम उपचीयते। अगला प्रश्न है, चंद्रः कथम उपचीयते? चंद्रमा कैसे बढ़ता है? कैसे बढ़ता है? पहले घटता है फिर बढ़ता है। तो चंद्रः क्षीणः अपि उपचीयते, घटने पर भी बढ़ जाता है। अर्थात पहले घटता है फिर वह क्रमशः बढ़ता है। तो चंद्रः क्षीणः अपि उपचीयते। कनकम कैः परीक्ष्यते? कनक मतलब सोना, कैः मतलब किन किन विधियों से परीक्षते, परीक्षा किया जाता है, अर्थात सोने की किन किन विधियों से परीक्षा की जाती है। कौन किन किन विधियों से की जाती है? आइए उत्तर। कनकम निघर्षण छेदन ताप ताडनैः, पाठ में हमने पढ़ा है। तो निघर्षण छेदन ताप ताडनैः इति चतुर्भिः कनकम परीक्ष्यते। अर्थात निघर्षण घीसने से, छेदन काटने से, ताप तपाने से, ताजने और पीटने से, इन चार प्रकारों से चतुर्भिः कनकम परीक्षते, सोने की परीक्षा की जाती है। कौन कौन से प्रकार से? एक, घीसने से, काटने से, ताप देने से और पीटने से, इन चार प्रकारों से सोने की परीक्षा की जाती है। अगला प्रश्न है, विवेकतः आत्मानं कुत्र पश्य? विवेक पूर्वक कहाँ देखो या कहाँ देखना चाहिए? तो विवेकतः आत्मानं अर्थात विवेक पूर्वक आत्मा को कहाँ देखना चाहिए या कहाँ देखो, ये कहा गया है। उत्तर होगा विवेकतः आत्मानं देहे पश्य, विवेक पूर्वक आत्मा को शरीर में देखो या विवेक पूर्वक आत्मा को शरीर में देखना चाहिए। तो इस तरह से हम इस अभ्यास के उत्तर लिख सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, अगला अभ्यास है।